Welcome back students, welcome back to the channel. Channel में आपका स्वागत है। Class tenth NCERT sorry geography का चैप्टर फर्स्ट हम पढ़ रहे थे, रिसोर्सेस एंड डेवलपमेंट, संसाधन एवं विकास। संसाधन एवं विकास चैप्टर काफ़ी लंबा हो जाता है और लंबा चैप्टर है, इसलिए मैंने वीडियो को काफ़ी शॉर्ट शॉर्ट करके कई पार्ट में आप लोगों को प्रोवाइड कराऊंगा। उम्मीद करते हैं आप प्रत्येक वीडियो का लेक्चर देखेंगे और नोट्स बनाएंगे, क्योंकि याद रहे आपका एग्जाम होने वाला है नवंबर में, फर्स्ट फेज का एग्जाम होने वाला है जो कि एमसीक्यूज बेस्ड होगा। इसलिए आप थोड़ा सा भी इस लेक्चर को आप इग्नोर ना करें और जितना पॉसिबल से पॉसिबल हो सके शॉर्ट नोट्स बनाने की कोशिश करें, जिससे आपका फेज वन का जो एमसीक्यूज वाला जितना भी आपका क्वेश्चन आएगा सोशल स्टडी से, आई होप 99% आप उससे कर ले जाएंगे, 99% कर ले जाएंगे। बशर्ते मैं जितना आपको कंटेंट प्रोवाइड करा रहा हूँ, ट्रस्ट ऑन दैट कंटेंट, उस कंटेंट पे ट्रस्ट करके note down and make it a short note so that you can revise while your examination time. अपने परीक्षा के दौरान आप उसे रिवाइज कर सकें and you can get good marks on your board examination. अपने बोर्ड एग्जामिनेशन में आप अच्छा मार्क्स अचीव कर सकें। इससे पहले हमने ऑलरेडी जितना डिस्कस कर दिया, यदि आप नहीं देखें, नए हैं, अभी ग्रुप में नया नाम ऐड हुआ है, या आप चैनल पे नए हैं, या नए स्टूडेंट हैं, या इंडिया किसी भी कोने से हैं, बेसिकली यूपी, बिहार, हरियाणा, पंजाब यहीं से होंगे, तो आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाएं। प्लेलिस्ट में मैंने 10th-Geography NCERT का आ, मैंने प्लेलिस्ट बनाया, उसमें ऑलरेडी मैंने पार्ट सिक्स को अपलोड कर दिया, आप उसे देखें अगेन, उसके बाद यहाँ पे आइए। आइए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। आपने देखा होगा land use pattern in India, Bharat में भूमि का उपयोग का पैटर्न कैसा है, भारत में भूमि के उपयोग में कहाँ कहाँ कौन सी चीज़ें किस किस भूमि पे है, और क्या भारत की जो लैंड है प्रत्येक जगह पे एक जैसे खेती होती है, क्या प्रत्येक जगह पर एक जैसे टोपोग्राफी पाई जाती है, क्या प्रत्येक भारत के लैंड में पर्याप्त मात्रा में इरिगेशन का सिस्टम है, क्या पर्याप्त मात्रा में वहाँ पे जल का संसाधन है। ये सारी चीज़ें आज हम देखेंगे। आने वाले पार्ट में हम पढ़ेंगे रिसोर्स कंजर्वेशन, बेसिकली लैंड का कंजर्वेशन कैसे करना, वो सारी चीज़ें हम पढ़ेंगे। उम्मीद करते हैं आप लेक्चर को पूरा देखेंगे और नोट्स अवश्य बनाएंगे। Please just make a notes, it's very essential for everyone who is going to face the phase one examination in November. Land use pattern in India. <clears throat> The land use pattern determined both. Land use pattern के अकॉर्डिंग दो रूप में आप डिवाइड कर सकते हैं। Land use pattern can divided into two form, दो फॉर्म में आप इसे डिवाइड करके पढ़ सकते हैं लैंड यूज का। पहला होता है फिजिकल फैक्टर, ऐसे फैक्टर जिसे नेचुरल यानी गॉड गिफ्टेड है या प्रकृति द्वारा दी गई है, उसे बोलते हैं फिजिकल फैक्टर, भौतिक कारक। हिंदी वाले इसको बोलते हैं भौतिक कारक, भौतिक कारक, ठीक है, कारक। दूसरा ह्यूमन फैक्टर, मानवीय कारक, मानवीय कारक, ठीक है। यानी यही दो लोग मिलके ना ही लैंड को यूटिलाइज करते हैं, या तो उस लैंड पे फिजिकल फैक्टर अवेलेबल होंगे या ह्यूमन फैक्टर की जो है वहां पे अवेलेबल होंगे, और यही दोनों मिलके लैंड का फाइनली यूटिलाइज करेंगे। तो आइए देखते हैं फिजिकल फैक्टर में क्या होंगे। फिजिकल फैक्टर में टोपोग्राफी होंगे, भू आकृति संरचनाएं होंगी, भूमि की संरचनाएं, कहीं पे पठार होंगे, कहीं पे प्लेन होंगे, कहीं पे हिल होंगे, कहीं पे वैली होंगे, कहीं पे रेगिस्तान होंगे। ये क्या है? टोपोग्राफी ऑफ लैंड, ये भू का आकृति है, भूमि का अलग अलग शेप है, अलग अलग उसकी प्रकारें हैं, उसके काइंड्स हैं। क्या टोपोग्राफी में क्लाइमेट मतलब जलवायु, फिजिकल फैक्टर में आपका क्लाइमेट भी है जो नेचर द्वारा दिया गया। क्लाइमेट मतलब जलवायु, वहाँ का जलवायु कैसा है, गर्म है, हॉट है, कूल है, विंटर सीजन है, रेनी सीजन है, वहाँ का क्लाइमेट के अकॉर्डिंग वहाँ पे वेज, नेचुरल वेजिटेशन कैसे हैं, वाइल्ड लाइफ एनिमल वहाँ पे कैसे अपने आप को हैबिटेट में रख पाती है, ये सारी चीज़ें फिजिकल फैक्टर में आती है। सॉइल टाइप्स, कितने प्रकार के सॉइल टाइप्स उस पर्टिकुलर रीजन में पाए जाते हैं, उन सॉइल्स पे डिपेंड करता है वहाँ के नेचुरल वेजिटेशन, उस सॉइल से वहाँ के इकोनॉमी कहीं ना कहीं प्रभावित होती है। ये सारी चीज़ें फिजिकल फैक्टर में आते हैं जो कि लैंड यूटिलाइजेशन में एक, एक फैक्टर होते हैं फिजिकल, जो कि वेरी इंपॉर्टेंट होते हैं। Second factor is that human factors, मानवीय कारक, ऐसे कारक जिसपे इंसान अपना यानी कह सकते हैं आर्टिफिशियल कारक है, यानी इंसान के सारी चीज़ें इससे जुड़ी होती हैं और ये लैंड को यूटिलाइज करता है। जैसे पॉपुलेशन डेंसिटी, जनसंख्या घनत्व, मतलब अकॉर्डिंग टू द टोपोग्राफी, अगर टोपोग्राफी सही है, भू आकृति आपके एरिया की सही है, समतल वाला एरिया है, तो जाहिर सी बात है वहाँ पे लैंड कम्युनिकेशन सही होगा, परिवहन ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम सही होंगी, रेलवे का वहाँ पे जाल बिछा होगा, वहाँ पे गाड़ियाँ आसानी से आ जा सकती होंगी, जाहिर सी बात है वहाँ पे अधिक से अधिक लोग निवास करेंगे। और वहाँ पे नदी है तो और अधिक से अधिक लोग निवास करेंगे। वहाँ पे नेचुरल वेजिटेशन का भी बढ़िया माहौल, बढ़िया वहाँ पे क्लाइमेट है तो नेचुरल वेजिटेशन का वहाँ पे ज़्यादा वहाँ पे उनका ग्रोथ होगा। उसके साथ साथ वाइल्ड लाइफ एनिमल भी उस रीजन में ज़्यादा पाए जाएंगे। तो जाहिर सी बात है अगर टोपोग्राफी सही है, क्लाइमेट सही है, सॉइल टाइप सही है, अगर तीन चार फैक्टर अगर सही है तो वहाँ पे पॉपुलेशन डेंसिटी ऑटोमेटिक बढ़ जाता है। जैसे देखते हैं उत्तर प्रदेश में कितना पॉपुलेशन डेंसिटी, बिहार भारत के सबसे ज़्यादा पॉपुलेटेड पॉपुलेशन और सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व पॉपुलेशन डेंसिटी बिहार का है। लगभग एक किलोमीटर में एक हज़ार के आसपास लोग रहते हैं, एग्जैक्ट डाटा नहीं आता, यू कैन गूगल, आप गूगल कर सकते हैं, एक हज़ार के आसपास एक किलोमीटर में लोग रहते हैं ओवरऑल वहाँ पे डेंसिटी के मामले में। और वही आप अरुणाचल प्रदेश चले जाते तो दो दो तीन तीन किलोमीटर पर एक एक दो दो लोग दिखाई देंगे, एक किलोमीटर पर दो लोग तीन लोग दिखाई देंगे, बहुत बहुत ज़्यादा हो जाएगा। क्यों? क्योंकि वहाँ पे पॉपुलेशन डेंसिटी बहुत कम है। क्योंकि अरुणाचल प्रदेश की जो टोपोग्राफी है, अरुणाचल प्रदेश में कहीं पठार हैं, सॉरी कहीं पर्वत है, बड़े बड़े ऊंचे ऊंचे पर्वत हैं, कहीं खाड़ियाँ हैं, कहीं नदी हैं, कहीं झील हैं, तो जाहिर सी बात है वहाँ पे इंसान के लिए अच्छा हैबिटेट नहीं होता, इंसान वहाँ पे घर नहीं बना सकता। यदि बाय द वे घर बना भी लेता है तो रहने के लिए उसको जितने उसको डेली एक्टिविटीज़ करने के लिए वाटर चाहिए, उसका हेल्थ सेक्टर वाला कोई मतलब सामुदायिक अस्पताल चाहिए, शिक्षा वाली सब चीज़ें चाहिए, उसको आसानी से अवेलेबल नहीं हो पाएंगे, उसके लिए उसे प्लेन में ही आना पड़ेगा। इसलिए वहाँ पे वैसे टोपोग्राफी में अरुणाचल प्रदेश, आसाम, मिजोरम, नागालैंड, ऐसे टोपोग्राफी में कम से कम लोग निवास करते हैं, इसलिए वहाँ का पॉपुलेशन डेंसिटी बहुत कम होता है। ठीक है, टेक्नोलॉजिकल कैपेबिलिटी, ये ह्यूमन फैक्टर में है टेक्नोलॉजिकल कैपेबिलिटी। अब जिस रीजन में आप रहते हैं वहाँ पे टेक्नोलॉजिकल कैपेबिलिटी कैसा है, वहाँ पे रिसोर्सेज हैं कि नहीं जिससे कि हम टेक्नोलॉजी को अपने डेवलप कर सके। बाय द वे आप आसाम में रहते हैं, बाय द वे आप मिजोरम में रहते हैं, वहाँ पे क्या है उतनी टेक्नोलॉजिकल कैपेबिलिटी आपको मिलेगी? वहाँ पे तो आपको प्रॉपर वे में बिजली ही नहीं मिलेगी, बिजली भी मिल रही है तो हमेशा बारिश वारिश आते रहेगा, मौसम वहाँ का चेंज होते रहता है तो आपकी बिजली कट जाएगी। वहाँ पे फाइव जी आपको नेटवर्क मिलने में दिक्कत होंगे, आपको वहाँ पे टेक्नोलॉजी वाले सामान तमाम चीज़ों का शायद कमी है, अभाव है, तो वहाँ पे जाहिर सी बात है पॉपुलेशन डेंसिटी पे भी इंपैक्ट पड़ेगा और टेक्नोलॉजिकल कैपेबिलिटी वहाँ पे ऑलरेडी नहीं है, ठीक है। ये हमारे ह्यूमन फैक्टर में आते हैं, मानवीय कारक में आते हैं, किसके, the land use pattern determined both, उसमें एक आता है, ठीक है। कल्चर एंड ट्रेडिशन, ये भी land use it, uh, land use pattern में ह्यूमन फैक्टर में आते हैं कल्चर एंड ट्रेडिशन, मतलब कौन से धर्म के लोग रहते हैं, वहाँ का कल्चर क्या है, वहाँ के ट्रेडिशन क्या है, ये सारी चीज़ें लोगों को कहीं ना कहीं बात के रखता है और लोग अपने वहाँ पे लैंड के अकॉर्डिंग जहाँ वहाँ पे ज़्यादा रहना पसंद करते हैं। बाय the way मान लीजिए हम ऐसे स्टेट में रहते हैं जहाँ पे ईसाई कम्युनिटी का, ईसाई कम्युनिटी के लोगों की संख्या ज़्यादा है, तो ऑब्वियसली वहाँ पे ईसाई वाले ज़्यादा अट्रैक्ट होंगे। कोई बाहर से भी आएगा तो कोशिश करेगा उसी स्टेट्स में रहने के लिए, क्योंकि वहाँ पे ईसाई कम्युनिटी के लोग ज़्यादा रह रहे हैं, तो कहीं ना कहीं उनके कल्चर, उनके ट्रेडिशन आपस में मिलते हैं, तो लोग वहाँ पर रहेंगे तो उनका डेंसिटी बढ़ेगा, उनका डेंसिटी, पॉपुलेशन डेंसिटी बढ़ेगा। ये तमाम फैक्टर हैं that based on both physical factors and human factor that both are the land use pattern determined. ये दोनों land use pattern को डिटरमाइंड करने वाले फैक्टर हैं। इसी के अकॉर्डिंग पूरी दुनिया में, पूरे वर्ल्ड में और खासकर भारत में land use pattern को डिफाइन किया गया है। आइए इसमें और कुछ बेसिक चीज़ें हैं, फिर मैंने यहाँ पे पॉइंट वाइज करके दिया, आप ऐसे पॉइंट वाइज करके नोट डाउन करेंगे, जैसे मैं लिखा हूँ आप ऐसे लिखेंगे एंड एंड एंड। आप बोर्ड एग्जाम में जाएंगे और फिर सेकंड का जब एग्जाम देंगे, अगर आपका क्वेश्चन आ जाएगा, लॉन्ग क्वेश्चन आ जाए, अगर पूछ दे explain about the land use pattern in India, तो जैसे जैसे मैं दिखाऊं हूबहू आप वैसे लेकर आए। मैं चैलेंज देके कहता हूं एग्जामिनर नंबर काटने की गलती नहीं करेगा, क्योंकि जितने भी बड़े बड़े एग्जामिनेशन होते हैं, I S, P C S, जितने भी रिटन एग्जाम होते हैं, उसमें इसी डायग्राम का हम लोग इस्तेमाल करते हैं। डायग्राम लिखते हैं और क्या बोलते हैं आपका बोल्ड, ऐसे आपका हेडिंग वाइज करके हम लोग लिखते हैं, एकदम पोथी पाथरा छापते नहीं जाते हैं, ऐसे लिखते हैं हम लोग, जिससे हमको अधिक से अधिक मार्क्स मिलता है। तो आप लोग भी इसको अपनाएंगे तो एग्जामिनर को देखेगा तो कहेगा भाई डायग्राम का इस्तेमाल स्टूडेंट किया है, और उसके साथ साथ काफ़ी हेडिंग के तौर पे और उसके बाद पॉइंट वाइज करके दिया, उसको पढ़ने में काफ़ी आसानी लगेगा और धड़ धड़ जांच करके नंबर देते जाएगा। So please apply these methods that I have already applied in many examinations, so you can also come to the next point. हाँ, 32.87 मिलियन, मैंने यहाँ पे गलत लिख दिया है, यहाँ पे 3.28 मिलियन, लगभग 3.28 मिलियन हमारे भारत का एरिया है। बत्तीस लाख सत्तासी हजार, एक मिलियन में 10 लाख, 3 मिलियन में 30 लाख और वहाँ पे 2 लाख ही है। बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ किलोमीटर स्क्वायर हमारे देश का एरिया है। आप जानते हैं, मैंने ऑलरेडी वीडियो में आपको बता दिया है। 93% टोटल एरिया यूटिलाइज, हमारे देश की जो भूमि है 32 लाख, उस 32 लाख को अगर हम 100% मान लें तो उसमें का अप्रॉक्सीमेटली 93% हमारे देश के अंडर में है, उस पर हम हमारा यूटिलाइजेशन है, उसका मेरे पास डेटा है, उसका हम सैटेलाइट से रिकॉर्ड निकाले हैं, उसी के, आ, मतलब वो सारी चीज़ें उसके डेटा उपलब्ध है। तो आप कहेंगे सर 7% कौन खा गया, 7% कौन खा गया? 7% आप जानते हैं, 7% पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर, जो कि जे एंड के में आप इमेज में भी देख रहे होंगे, जे एंड जम्मू कश्मीर पाक हड़प लिया है। नेक्स्ट है अक्साई चीन, अक्साई चीन अक्साई चीन, चाइना वाले 1962 उन्नीस सौ बासठ के चाइना के साथ हमारा युद्ध हुआ था, उसमें ये वाला पार्ट हमसे हड़प लिया है अक्साई चीन। तो ये दोनों पार्ट हड़प लिए तो दोनों पार्ट को मिला तो सेवन परसेंट भूमि ये चुट्टे दोनों मिलकर हमारा छीन लिया, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर और अक्साई चीन, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं गाइज, ये था मैंने आपको दोनों बता दिया। फिर आते हैं land use pattern में क्या क्या चीजें हो सकती हैं। कह रहा land use sorry land use reporting most of the north east not done. कह रहा है land use pattern हमारे देश में अच्छा खासा विकास हो चुका है, लेकिन नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स में आप जाएंगे, अरुणाचल प्रदेश, आसाम, मिजोरम, नागालैंड, त्रिपुरा, मेघालय, ये नॉर्थ ईस्ट के सेवन स्टेट्स हैं। अगर आप यहाँ पे जाएंगे तो वहाँ पे land use pattern complete नहीं हुआ, मतलब लैंड का यूटिलाइजेशन वहाँ पे अधिक से अधिक नहीं हो पाया। आप पूछेंगे सर वहाँ पे land use pattern या लैंड यूटिलाइजेशन वहाँ पे नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स में क्यों नहीं हो पाया? तो नॉर्थ ईस्ट स्टेट की जो टोपोग्राफी है, भूआकृति की जो बनावट है, कहीं पे उबड़ है, कहीं पे खाबड़ है, कहीं हिल है, कहीं वैली है, कहीं नदी है, कहीं झील है, तो जाहिर सी बात है वहाँ पे डेवलपमेंट काफ़ी लेट होगा। डेवलपमेंट होगा भी तो ज़्यादा पूंजी चाहिए, ज़्यादा पैसे चाहिए, तो गवर्नमेंट वहाँ भी इन्वेस्ट करना कम चाहती है। लेकिन हाँ, मोदी गवर्नमेंट, बीजेपी गवर्नमेंट अब उस पर नॉर्थ ईस्ट पे ध्यान दे रही है, बाकी प्रीवियस गवर्नमेंट इस पर ध्यान नहीं दे रही थी, तो ये ये एरिया काफ़ी पिछड़ा है। यानी नॉर्थ ईस्ट जितने भी स्टेट हैं land use pattern, land utilization के मामले में काफ़ी पीछे है, इसीलिए उसका बात कर रहा है। Some area like Pakistan occupied Kashmir and Aksai Chin में भी हम उसका इस्तेमाल अभी नहीं कर पाए, जो मैंने यहाँ पर बताया, क्योंकि हमारे अंडर में नहीं है उनका अब टेरिटरी। हम अपने मैप में तो अपने टेरिटरी में उसको दिखाते हैं क्योंकि हमारा पार्ट है, उसने हड़प लिया है, लेकिन वो अपने मैप में पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर और अक्साई चीन का टेरिटरी अपना दिखाता है, चाइना और पाकिस्तान दोनों, ठीक है। Net sown area, net sown area मतलब शुद्ध बोया गया क्षेत्र, शुद्ध शुद्ध जूता गया बोया गया क्षेत्र या जूता हुआ क्षेत्र, शुद्ध शुद्ध बोया गया क्षेत्र, ऐसा क्षेत्र जो एक साल में लगभग एटलीस्ट एक या दो बार जहाँ पे खेती कर दी जाती है उसे नेट सोन एरिया बोलते हैं। ऐसा ऐसा लैंड का एरिया जहाँ पे within within a year one या मोर देन वन क्रॉप एक साल में उगा लिए जाते हैं, वहाँ बोलते हैं नेट सोन एरिया। भारत में नेट सोन एरिया पहले 45.26 परसेंट थे, अब 46.26 परसेंट हो गए। मतलब पहले भारत में मान लीजिए भारत के खेती करने वाले, मान लीजिए भारत में खेती करने वाले 100 परसेंट भूमि है, जिसमें 45 परसेंट भूमि पे खेती पहले की जाती थी, लेकिन अब 46 परसेंट पे की जा रही है, यानी पहले से ज़्यादा अब कल्टीवेशन, खेती की मात्रा बढ़ी है, खेती करने वाले लोगों की संख्या बढ़ी है और प्रोडक्शन भी बढ़ा है। तो आप कहेंगे सर कैसे बढ़ा है? ऑब्वियसली बढ़ेगा, क्योंकि पहले आबादी बीस करोड़ थी, उन्नीस सौ पचास के टिकट में दो करोड़ थी, अब बीस करोड़ के आसपास थी, आज आबादी एक सौ तीस करोड़ हो गई। जब पॉपुलेशन बढ़ेगा तेजी से, आप और हम संख्या बढ़ाते जाएंगे, दे दनादन दे दनादन संख्या बढ़ाते जाएंगे, तो उस संख्या के क्षतिपूर्ति, उस संख्या को खिलाने पिलाने के लिए हमको क्या चाहिए? कल्टीवेशन, खेती चाहिए। और जिस जमीन पे फॉरेस्ट में उस फॉरेस्ट को काटूंगा, काट के वहां पे मैं खेती बनाऊंगा, जाहिर सी बात है तब हमारा क्या बढ़ेगा? नेट सोन एरिया पैंतालीस point forty five point two six percent से forty six point two six percent बढ़ेगा ही बढ़ेगा, इसलिए बोल रहा है कल्टीवेशन का क्षेत्र बढ़ा है। नेट सोन एरिया इस pattern variety state to states, कह रहा है शुद्ध बोया गया क्षेत्र का जो एरिया है, जो पैटर्न है, वेरी स्टेट टू स्टेट, यानी एक राज्य से अलग राज्य भिन्न भिन्न हो सकता है, प्रत्येक राज्य में जैसा खेती हो सकता है, कैन यू इमेजिन? नहीं हो सकता है। कैसे नहीं हो सकता है?
फिर मैं नॉर्थ ईस्ट का एग्जाम एग्जाम्पल लेना चाह रहा हूँ। नॉर्थ ईस्ट में मैं वही बोला, वहाँ की टोपोग्राफी सही नहीं है, कहीं उबड़ खाबड़, कहीं हिल स्टेशन, कहीं वैली, कहीं झील, कहीं तालाब, कहीं खाई। अब तो वहाँ पे खेती हो पाएगा? अब इसलिए नहीं हो पाएगा यार, वहाँ पे खेती हो ही नहीं पाएगा नॉर्थ ईस्ट में। तो वहाँ पे, और मान लीजिए उत्तर प्रदेश में आ जाइए, बिहार में आ जाइए, पंजाब हरियाणा में आ जाइए, यहाँ पे पूरा प्लेन प्लेन है, तो यहाँ पे ज़्यादा खेती होगी, वहाँ पे ज़्यादा खेती होगा, जाहिर सी बात है यहाँ पे। तो इसलिए कह रहा है नेट सोन एरिया हमारे स्टेट वेरी टू वेरी, एक स्टेट से दूसरे स्टेट में वेरी वेरी अलग अलग करता है। इसलिए एग्जाम्पल में अस्सी परसेंट अगर पंजाब में अगर सौ परसेंट भूमि है तो वहाँ पे अस्सी परसेंट भूमि पर खेती की जाती है। जी हाँ, अगर पंजाब में 100 परसेंट भूमि भूमि पे खेती करने लायक है तो 80 परसेंट वहाँ के लोग, पंजाब और हरियाणा के लोग उस पर खेती कर लेते हैं, ठीक है। अब वही देखिए अरुणाचल प्रदेश है, मिजोरम है, मणिपुर है, नागालैंड है, यहाँ पे 100 परसेंट खेती करने वाली अगर भूमि है तो उस पर 10 परसेंट ही खेती हो पाती है। कहेंगे सर नब्बे परसेंट पे क्यों नहीं कर रहे हैं? भाई नब्बे परसेंट पे इसलिए नहीं कर रहे हैं क्योंकि नब्बे परसेंट पे खेती नहीं हो सकती है, होगी भी तो ज़्यादा पैसे चाहिए, पहाड़ को काटना पड़ेगा, सीढ़ीदार वहाँ पर खेत बनाना पड़ेगा, सोपान वाला जो खेती होती है पहाड़ को काट काट के ज़्यादा पैसे लगेंगे। अगर बना भी लेते हैं तो इरिगेशन का हमको प्रॉपर वहाँ पर व्यवस्था चाहिए, इरिगेशन नहीं मिलता है तो हमको खेती करने का कोई फायदा नहीं है। इसलिए net sown areas pattern vary state to state, इसलिए शुद्ध बोए गए खेत का अंतर अलग अलग स्टेट्स में अलग अलग होता है। क्यों, मैंने एग्जाम्पल बता दिया। अब आते हैं area under the forest. Bharat में कितने एरिया हैं जो अभी फॉरेस्ट के अंतर्गत आते हैं? 1960 और इकसठ के डिकेड में भारत के कुल क्षेत्रफल के, मतलब कुल क्षेत्र, भारत के कुल क्षेत्रफल का 80.1 परसेंट, वन वन परसेंट पे आ, क्या था आपका फॉरेस्ट है। मान लीजिए ये भारत का क्षेत्रफल है, मान लीजिए भारत अपना देश आप जानते हैं, अगर ये अगर ये मान लीजिए ये भारत में बताता हूँ, ये भारत है, तो भारत के कुल क्षेत्रफल का अगर 100 परसेंट मान लो तो 100 परसेंट के अकॉर्डिंग हमारे पास कम से कम 18.11 परसेंट पे 1960 और इकसठ में 18.11 परसेंट पे क्या था, फॉरेस्ट था। लेकिन हमने वृद्धि की 2008 और 9 में 22 परसेंट कर लिया और 2019 में latest data Indian statistics forest survey ISFR, दो साल पे ISFR, ठीक है, इंडियन स्टैटिक्स या इंडियन स्टेट्स फॉरेस्ट सर्वे, इसका प्रत्येक दो साल पे भारत सरकार इसका रिपोर्ट लाती है, इसमें बताती है हमारा यहाँ फॉरेस्ट कितना बढ़ा कितना घटा, ठीक है। तो 2019 में मेरे यहाँ चौबीस दशमलव तीन नौ परसेंट वृद्धि हुई, इमेज में देख रहे हो 2019 में चौबीस दशमलव तीन नौ percent, twenty four point three nine percent वृद्धि हुई थी। लेकिन 2017 में दो साल बाद 2017 में यही यही चीज़ें इक्कीस पॉइंट फाइव फोर परसेंट थी, 2017 में इक्कीस पॉइंट फाइव फोर परसेंट थी, लेकिन 2019 में twenty four point three nine percent हो गई। यानी एरिया अंडर फॉरेस्ट बढ़ रहे हैं। एरिया अंडर फॉरेस्ट इसलिए बढ़ रहे हैं क्योंकि पॉल्यूशन तेजी से बढ़ रहा है और गवर्नमेंट अवेयरनेस फैला रही है, जानकारी फैला रही है, लोगों के पास ज्ञान फैला रही है। ये देखिए आप लोग प्लांटिंग कीजिए, वृक्ष लगाइए, वृक्ष लगाएंगे तो O2 की मात्रा बढ़ेगी, पॉल्यूशन कम होगा और आप बीमारी से बचेंगे। तो इसलिए पहले की तुलना में अब लैंड अंडर फॉरेस्ट की संख्या, लैंड अंडर फॉरेस्ट का परसेंटेज बढ़ रहा है। लेकिन एक साइंटिफिक नॉर्म्स कहता है, इंटरनेशनल लेवल पे वैज्ञानिकों का रिसर्च कहता है, अगर किसी देश में अगर 100 परसेंट जमीन है तो 100 परसेंट जमीन पर लगभग 33 परसेंट वहाँ की जमीन पे forest cover होना चाहिए। अगर आपके पास सौ कट्ठा ज़मीन है तो सौ कट्ठा पे तैंतीस कट्ठा पे आपका forest cover होना चाहिए, अगर सौ कट्ठा के अंदर आप जी रहे हैं तो, क्योंकि तैंतीस परसेंट पे आपका forest cover रहेगा, जंगल रहेगा, तो आपके यहाँ इकोलॉजिकल बैलेंस, पारिस्थितिकी संतुलन बना रहेगा। प्रत्येक जीव जंतु आपस में इंटरेक्शन और जितनी भी उनकी चीज़ें उपभोग के सारी चीज़ें कंप्लीट कर सकते हैं। यदि नहीं होगा फिर पॉल्यूशन बढ़ेगा और सांस लेने में दिक्कत होगा। जो कोरोना काल में देख रहे हैं तो लोग सिलेंडर पर सिलेंडर धो रहे थे, सिलेंडर पर लोगों की जान टिकी थी, ये सारी प्रॉब्लम क्रिएट हो सकते हैं। ठीक है, ये मैंने बताया। और मैं कुछ यहाँ पे मैं और आपको डाटा दिखा रहा हूँ, उस डाटा को आप नोट डाउन करेंगे और डाटा को नोट डाउन करके गाइज आप उसे अपने शॉर्ट फॉर्म और अपने नोट्स में उसे बना के हमें दिखाएंगे ग्रुप में। ठीक है, तो मैंने इतना देख लिया। और एक पॉइंट बचता है <clears throat> कंक्लूडर में, कंक्लूड करके निष्कर्ष निकालना है, continuous use of land over a long period of time. अगर लगातार इसी तरह हम धरती का इस्तेमाल करते रहें, लंबे समय से इस्तेमाल करते करते रहें, बिना कोई तरीका के, बिना कोई प्लानिंग के, बिना कोई टेकिंग अप्रोप्रिएट मेजर्स, बिना कोई स्टेप उठाए, तो to conserve and manage it, बिना इसको बचाए, बिना इसको मैनेज किए अगर हम इसी तरह लैंड का ज़बरदस्त इस्तेमाल करते जा रहे हैं तो समय आएगा कि हम लोग अपने मौत से दूर नहीं रहेंगे, मौत के बहुत करीब रहेंगे। और वो समय आ रहा है और जितनी भी फ्यूचर जनरेशन होंगी उनको O2 नहीं मिलेगा, सफोकेशन होगा, तमाम तरह तमाम तरह के लंग्स डिजीजेज होंगे, जिससे इनडायरेक्टली डायरेक्टली उसका जो सोर्स होगा forest cover होगा, क्योंकि forest cover तेजी से घटते जा रहे हैं और लैंड का दनादन इस्तेमाल होते जा रहा है। तो इसलिए कह रहा है हमको बड़ा देख के ध्यान से हमको लैंड का यूटिलाइजेशन करना है। It has resulted in land degradation. इतना तेजी से आबादी बढ़ा है, लोग पेड़ काटे हैं, पॉपुलेशन बढ़ा है, पॉल्यूशन बढ़ा है, टेक्नोलॉजी आई है, ये सब मिलके लैंड को डिग्रेड कर रहे हैं। लैंड यानी अब जो जमीन है, अब वो जमीन उपजाऊ जो पहले थी अनुपजाऊ हो रही है। पहले मरुस्थल मरुस्थल डेजर्ट पहले मान लीजिए एक लाख किलोमीटर स्क्वायर में था, अब डेढ़ लाख किलोमीटर स्क्वायर में हो गया, क्योंकि ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रहा है, धरती गर्म हो रही है। जब धरती गर्म होगी तो लैंड जो है, जो खेत फर्टाइल जो लैंड है वो इनफर्टाइल हो गई और डेजर्ट में तब्दील हो गई, डेजर्ट में कन्वर्ट हो गई। तो जाहिर सी बात है लैंड डिग्रेडेशन बढ़ेंगे। आप ही को बचाना है दोस्त। This in turn has serious repercussion on the society and environment. और ये बाद में चल के हमारे समाज पे और हमारे आने वाली पीढ़ी पे और हमारे इकोलॉजिकल बैलेंस को, पारिस्थितिकी संतुलन को बिगाड़ देगा और फिर हम तबाही के मंजर की ओर बढ़ जाएंगे और पूरी मानव जाति का आने वाले सेंचुरीज में पूरा विनाश हो जाएगा, जैसे डायनासोर का हुआ था। इसलिए यदि आप इसे बचाना चाहते हैं तो there is a one request to all of you and also to me that we have to plant at least ten या फाइव प्लांट्स पर ईयर। हमें कम से कम पाँच या दस प्लांट पर साल लगाने चाहिए, पर प्रत्येक साल लगाना चाहिए। यदि नहीं लगा रहे हैं please try to plant trees starts from today. If you get time to plant, definitely. If you do not get time, definitely try to get या try to snatch the time to plant the plants. यदि आपके पास टाइम नहीं है, टाइम निकालिए, टाइम को चुराइए और जितना पॉसिबल हो सके पेड़ लगाइए। और पेड़ लगाएंगे तो जाहिर सी बात ये सारी कंसेप्ट आप समझ ही रहे होंगे, नहीं समझ रहे होंगे तो प्लीज़ वीडियो को फिर अगेन देखें। और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, जितना अधिक से अधिक हो सके शेयर करें और नोट्स को आप बना के दे सकते हैं। और, और बाय, थैंक यू.